Hello friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल Petro Head India में। मैं आज आपको बताऊंगा कि आप आपकी गाड़ी सेफ कैसे रख सकते हो इस lockdown के पीरियड में। मैं आपको सिर्फ पांच टिप बताऊंगा जिससे आपकी गाड़ी सेफ रख सकते हो। So let's start the video. दोस्तों, जब गाड़ी बहुत दिन तक खड़ी रहती है तो उसमें सबसे बड़ा जो खतरा रहता है वो रहता है इसकी बैटरी डाउन होने का। तो आप इसमें एक चीज़ कर सकते हो, वो है इसका कोई एक टर्मिनल निकाल दो। इन दोनों टर्मिनल्स में से कोई भी एक टर्मिनल आप निकाल के अलग से रख दीजिए, जिससे बैटरी डाउन नहीं होगी। बट इसमें एक खतरा रहेगा because गाड़ी की सेफ्टी या बहुत सारी चीज़ें जो है वो मॉनिटर होती रहती है। अगर आप वो निकाल दोगे तो इलेक्ट्रिकल्स जो है गाड़ी के वो काम नहीं करेंगे, तो थोड़ा अनसेफ ये हो जाएगा। बट अगर आप फ्लैट स्कीम में रहते हो या वॉचमैन आपके यहाँ पे है तो आप ये चीज़ ट्राई कर सकते हो। जो लोग ये चीज़ नहीं कर सकते उनके लिए मेरे पास दूसरा ऑप्शन है, मैं दूसरी टिप बताऊंगा, वो आप फॉलो कर सकते हो जिससे बैटरी नहीं उतरेगी गाड़ी की। दूसरी बैटरी ना उतरे इसके लिए है वो है कि आप छोटा सा स्पिन लेके आइए। आपके घर के पास जगह है, मेन रोड पे मत जाइए, पर एक आपकी गली है, दो गली है, तो उसको मिला के आप एक दो राउंड मार लीजिए जिससे बैटरी चार्ज हो जाएगी, तो बैटरी डाउन नहीं होगी आपकी। इससे मेरी गाड़ी ओपन में खड़े रहता है तो मैं एक शॉर्ट स्पिन लेके आता हूँ because I can not take risk of shutting down security of this car. दोस्तों, दूसरा खतरा इसमें होता है वो होता है चूहों का। अगर आपकी गाड़ी एक जगह बहुत दिन से खड़ी है तो चूहे उसको अपना घर बना लेते हैं। तो उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि चूहे वायर कतर देते हैं या फिर इंसुलेशन गाड़ी का वो ख़राब करते हैं, तो इससे आपको खर्चा भी हो सकता है। और दूसरी बड़ी चीज़ हो सकती है, अगर कोई शॉर्ट सर्किट हो जाए तो गाड़ी में आग लग सकती है। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरी गाड़ी दो दिन से खड़ी है, फिर यहाँ पे आपको चूहे के पैर यहाँ पे दिख सकते हैं। तो टू अवॉइड this आप इसमें एंटी रोडेंट स्प्रे मार सकते हो। अगर वो आपके पास नहीं है तो आप इसमें मिर्ची की पाउडर डाल सकते हो या टबैको रख सकते हो या होल मिर्ची जो रहती है रेड कलर की वो रख सकते हो। तो मैं एक काम करूँगा, मेरे पास अभी दो बाकी चीज़ें अवेलेबल नहीं है, तो इस पर मैं ब्लैक पेपर पाउडर डाल दूँगा। इसके स्मेल से चूहे नहीं आएंगे। आप इसको ट्राई कर सकते हो। अगर ये काम नहीं करता है, because मेरे पास अभी ऑप्शन नहीं है बाहर जाने का, तो I am trying this one. अगर ये काम नहीं करता है तो एंटी रोडेंट स्प्रे लीजिए, वो मार दीजिए। मेरी पुरानी कार जो थी उसमें मैं टोबैको रखता था, तो उसके स्मेल से कभी उसमें चूहे नहीं आते थे। आप वो ट्राई कर लीजिए। अगर वो काम नहीं करता है आपके लिए तो go for rodent spray. Make sure कि गाड़ी का इंटीरियर भी आपने क्लीन किया है। अगर आपका गाड़ी का इंटीरियर क्लीन नहीं होगा, जैसे खाने का सामान गिरा हो, मेरे गाड़ी में बच्चे बैठते हैं तो वहाँ पे कई बार खाने की चीज़ें गिर जाती है। अगर उस पर खाने की चीज़ें गिरेगी तो हो सकता है चूहा गाड़ी के अंदर भी आ जाए और यहाँ की वायर्स या फिर डैशबोर्ड के अंदर जाके कुछ ख़राब कर दे। To avoid that, clean your car from inside.
दोस्तों बहुत दिन गाड़ी एक जगह पे खड़ी रहती है तो उसमें अगला प्रॉब्लम आता है इसके टायर में। अगर मेरी गाड़ी एक जगह ज़्यादा दिन खड़ी रखूँगा तो उसमें फ्लैट स्पॉट बन सकता है, जहाँ पे गाड़ी का पूरा वेट आता है टायर पे, वहाँ पे फ्लैट स्पॉट आ जाएगा। और बहुत दिन तक गाड़ी खड़ी रहेगी एक जगह पे तो टायर हार्ड होके वहाँ पे कटना शुरू हो जाएगा। टू अवॉइड that गाड़ी को एटलीस्ट दस पंद्रह फीट आगे पीछे कीजिए, या फिर अगर आप शॉर्ट स्पिन ले रहे हो तो आपको ये इशू नहीं आएगा। दोस्तों अब लास्ट टिप आपको दे रहा हूँ। लास्ट टिप है कि अगर आपकी गाड़ी एक जगह पे खड़ी है और धूप में खड़ी रहती है तो आप इसके वाइपर्स को ऊपर करके रख दीजिए, जिससे वाइपर हार्ड होंगे नहीं, इसके ब्लेड जो है वो हार्ड नहीं होंगे और ख़राब नहीं होंगे। और दूसरा फ़ायदा इससे ये होता है, अगर आपके वाइपर नीचे रहेंगे तो उसमें यहाँ पे धूल जम जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे धूल है, मिट्टी है इसमें, जिससे कांच पे स्क्रैचेस आते हैं। तो ये चीज़ आप अवॉइड कर सकते हो। मैंने मैं दो दिन से गाड़ी के वाइपर्स ऊपर नहीं किए थे, रीज़न मुझे वीडियो बनाना था, सो मैं आपको ये चीज़ दिखा सकूँ। आप यहाँ पे लाइनिंग देख सकते हो। ओके, एडिशन टू वाइपर्स आप एक चीज़ कर सकते हो, गाड़ी को एक प्रॉपर वॉश दे दीजिए और इसको पॉलिश करके कहीं छाव में खड़ा कर दीजिए। अगर छाव नहीं है आपके यहाँ पे तो इसको कार कवर से ढक के रख दीजिए, जिससे गाड़ी का कलर ख़राब नहीं होगा। मैं कार ढकने के लिए इसलिए कह रहा हूँ because क्या होता है, कई बार चिड़िया या फिर कौवे गाड़ी पे पोटी कर देते हैं, तो उनकी जो पोटी रहती है वो एसिडिक रहती है, जिससे कलर ख़राब होता है कार का। तो अवॉइड that, अगर आप ढक के रखोगे तो आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। ये काफ़ी सिंपल टिप्स मैंने आपको बताई है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो please like, share and subscribe. Thank you.